नमस्ते। आज हम जिस पाठ को हिंदी अनुवाद सहित समझने जा रहे हैं वह है प्रबुद्धो ग्रामीणः। यह चौथा पाठ है। प्रबुद्धो का अर्थ है बुद्धिमान, ग्रामीण ग्रामीण, ग्रामीण जो गांव में रहता है, वह व्यक्ति जो गांव का निवासी है, गांववासी है, ग्रामवासी है, और नागरिक जो नगर में रहता है या नगरवासी, इसे हम शहरी भी कह सकते हैं। तो जब आप अनुवाद करेंगे तो नगरवासी लिख सकते हैं या शहरी लिख सकते हैं, नगरवासी अधिक उपयुक्त होगा। और यहाँ इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ। आप मेरे चैनल पर अपनी पुस्तक के अन्य पाठों की व्याख्या भी, व्याख्या, अनुवाद, प्रश्नोत्तर, सारांश आदि भी देख सकते हैं। playlist में जाइए, वहाँ चेक कीजिए, मिल जाएंगे। और इस पाठ को शुरू करते हैं। अपनी पुस्तक अपने सामने रखिए, क्योंकि संस्कृत का जो हिस्सा है, संस्कृत का जो पाठ है, वह मैं पढ़कर बताऊंगी और अनुवाद स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। तो किताब आपके साथ होगी तो अच्छा है। पाठ शुरू करते हैं। एकदा बहवः, एक बार बहुत से, जनाः लोग, धूमयानम रेल या लोह पथगामिनी भी कहते हैं इसको, आरुह्य चढ़कर नगरम प्रति गच्छन्ति स्म। तो एक बार बहुत से लोग रेलगाड़ी पर चढ़कर नगर की ओर जा रहे थे। तेषु केचित् ग्रामीणाः केचित् नागरिकाः आसन्। उनमें कुछ ग्रामवासी थे और कुछ नगरवासी। मौनम स्थितेषु तेषु एकः नागरिकः ग्रामीणान् उपहसन् अकथयत्। उनके चुप बैठे रहने पर एक नगरवासी ने ग्रामवासियों की हंसी उड़ाते हुए या उनका मजाक करते हुए या उपहसन उपहास करते हुए कहा। ग्रामवासी क्या कहा? ग्रामीणाः अद्यापि, अद्यापि आज भी, पूर्ववत अशिक्षिताः अज्ञाश्च सन्ति। अब जो ज्ञ है यहाँ पर, हम हिंदी में ज्ञ बोलते हैं इसको, संस्कृत में इसको ज्ञ बोला जाता है। ज, ज जो व्यंजन है हलंत वाला, प्लस ञ प्लस अ जो आ की मात्रा है, तो यहाँ पर इस तरह से आप इसको विच्छेद कर सकते हैं। और ज्ञ बनता है, ये संयुक्त वर्ण है ज, और ये इस तरह से आप लिखेंगे इसको ज जमा ञ, जमा अ, तो ये हो गया ञ। तो ज आपने सुना होगा, बहुत से लोग कहते हैं, यही इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है ज्ञ, लेकिन हम अपनी सुविधा के लिए ज्ञ बोल देते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आगे देखते हैं कि उसने क्या कहा। ग्रामीणाः अद्यापि पूर्ववत् अशिक्षिताः अज्ञानश्च सन्ति, कि ग्रामवासी पहले की भांति आज भी अशिक्षित और मूर्ख हैं। आगे भी कहता है कि ना तेषां, ना उनका विकासः अभवत्, ना उनका विकास हुआ है, न च भवितुम शक्नोति, और ना हो सकता है। तस्य तादृशं जल्पनं श्रुत्वा कोऽपि चतुरः ग्रामीणः अब्रवीत्। अब वहाँ जो ग्रामीण बैठे थे उनमें एक था जो थोड़ा सा चतुर था। उसने कहा, तो यहाँ पर इस तरह से आप लिखेंगे, उसके इस प्रकार के कथन को सुनकर कोई, कोपी, कोई चतुर ग्रामीण बोला। क्या बोला? भद्र नागरिक, शिष्ट नगरवासी, उसको संबोधित करके बोला, शिष्ट नगरवासी, भवान एव किंचित ब्रवीतु, यतो हि भवान शिक्षितः बहुज्ञः च अस्ति। तो आप ही कुछ कहें, क्योंकि आप शिक्षित और बहुत जानकार हैं। इदम आकर्ण्य स नागरिकः सदर्पम ग्रीवाम उन्नमय अकथयत्। यह सुनकर, आकर्ण्य सुनकर, घमंड से गर्दन ऊंची करके नगरवासी ने कहा, क्या कहा? कथयिष्यामि, कहूंगा, परम पूर्वम समय विधातव्य, परंतु पहले शर्त रख लेनी चाहिए। तस्य तां वार्तां श्रुत्वा स चतुरः ग्रामीण अकथयत्। उसकी बात सुनकर उस चतुर ग्रामीण ने कहा, भोः, अरे, वयम अशिक्षिताः, हम अशिक्षित हैं, भवान च शिक्षितः, और आप शिक्षित हैं, वयम अल्पज्ञ, भवान च बहुज्ञः, तो आप तो बहुत जानकार हैं और हम कम जानकार हैं, आप बहुत ज्ञानी हैं, हम कम ज्ञानी हैं।
इत्येवम् इत्येवं विज्ञाय अस्माभिः समयः कर्तव्यः। यही जानकर हमें शर्त रखनी चाहिए। वयम हम परस्परम प्रहेलिकां प्रहेलिकां यानी पहेली प्रक्ष्यामः, हम परस्पर पहेली पूछेंगे। यदि भवान् उत्तरं दातुं समर्थः न भविष्यति, अगर आप उत्तर देने में समर्थ नहीं होंगे तो तदा तो भवान् दश रूप्यकाणि दास्यति, तो आप दस रुपये देंगे। यदि वयम उत्तरं दातुं समर्थाः न भविष्यामः, यदि हम उत्तर देने में समर्थ नहीं होंगे, तदा दश रूप्यकाणाम अर्धम पंच रूप्यकाणि दास्यामः, तब हम रुपए दस रुपए के आधे पांच रुपये देंगे। आम हाँ, स्वीकृतः समयः, शर्त स्वीकार है। इति कथिते, यह कहकर तस्मिन उस नागरिके स ग्रामीणः नागरिकम अवदत्। हाँ शर्त स्वीकार है उस शहरी के या उस नगरवासी के ऐसा कहने पर उस ग्रामीण ने नागरिक से कहा, प्रथमं भवान एव पृच्छतु। अब यहाँ जो री की मात्रा है, ये हिंदी में हम री बोलते हैं, लेकिन पृच्छतु नहीं होगा। ये जो र का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो र होता है, ना तो र होता है ना री, र तो र र पृच्छतु। नागरिश्च तम ग्रामीणम अकथयत। अच्छा, उसने उस ग्रामीण ने नागरिक से कहा, प्रथमं भवान एव पृच्छतु, यानी पहले आप ही पूछें। नागरिश्च तम ग्रामीणम अकथयत, उस शहरी ने ग्रामवासी से, उस नगरवासी ने ग्रामवासी से कहा, त्वमेव प्रथमं पृच्छ, तुम ही पहले पूछो। इदम त्वमेव प्रथमं पृच्छ इति, इदम श्रुत्वा, यह सुनकर स ग्रामीणः अवदत्, उस ग्रामीण ने कहा, युक्तम अहमेव प्रथम पृच्छामि। तो यह सुनकर वह ग्रामवासी बोला, ठीक है, मैं ही पहले पूछता हूँ। अब उसने जो पहेली पूछी, अपदो दूरगामी च साक्षरो न च पंडितः अमुखः स्फुटवक्ता च यो जानति स पंडितः।
मतलब अपदो जिसके पांव नहीं है, अपद बिना पैरों वाला, पद पैर को कहते हैं, अपदो दूरगामी, बिना पैरों का है किंतु दूर तक जाता है। च साक्षरो और अक्षरों से युक्त है, साक्षर है परंतु पंडित नहीं है। अमुख अर्थात जिसके मुख नहीं है, बिना मुख का है, स्फुट वक्ता है अर्थात स्पष्ट बोलने वाला है, बिना मुख का है परंतु स्पष्ट बोलने वाला है। चयो जानाति स पंडित, उसे जो जानता है वह विद्वान है अर्थात पंडित है। तो बिना पैरों का है किंतु दूर तक जाता है, साक्षर है परंतु पंडित नहीं है, बिना मुख का है परंतु स्पष्ट बोलने वाला है, उसे जो जानता है वह विद्वान है। अस्य उत्तरम ब्रवीतु भवान, आप उसका उत्तर बताएं। नागरिकः बहुकालं यावत् अचिन्तयत्। नागरिकः बहुकालं यावत् अचिन्तयत्, नागरिक बहुत देर तक विचार करता रहा, सोचता रहा। नागरिक बहुत देर तक सोचता रहा कि क्या होगा इसका उत्तर, लेकिन क्या हुआ? परम प्रहेलिकाया उत्तर दातुम समर्थः न अभवत्, परंतु पहेली का उत्तर देने में समर्थ न हो सका। अतः ग्रामीणम अवदत्, अतः ग्रामवासी से बोला, अहमस्य प्रहेलिकायाः उत्तरम न जानामि, मैं इस पहेली का उत्तर नहीं जानता हूँ। इदं श्रुत्वा ग्रामीणः अकथयत्, यह सुनकर ग्रामीण ने कहा, ग्रामवासी ने कहा, यदि भवान उत्तरम न जानाति तर्हि ददातु दश रूप्यकाणि। जैसा शर्त लगी थी कि दस रुपये देने चाहिए उसे, तो दंड स्वरूप उसे दस रुपये अब देने पड़ेंगे। तो वह कहता है कि यदि आप इसका उत्तर नहीं जानते हैं तो दस रुपये दें। अतः म्लान मुखेन नागरिकेण समयानुसारं दश रूप्यकाणि दत्तानि। अतः खिन्न मुख वाले, मलिन मुख वाले नगरवासी ने शर्त के अनुसार दस रुपए दे दिए। पुनः ग्रामीणों ब्रवीत, ग्राम फिर ग्रामवासी ने कहा, इदानीम भवान पृच्छतु प्रहेलिकाम, अब आप पहेली पूछें। दंडदानेन खिन्नः नागरिकः, दंड देने से दुखी नगरवासी, अभी जो दंड भरा है दस रुपए का, वो नहीं बता पाया था पहेली, तो दंड स्वरूप उसे दस रुपए देने पड़े थे। तो दंड देने से दुखी नगरवासी बहुकालम विचार्य ना कांचित प्रहेलिकाम अस्मरत। दंड देने से दुखी दुखी नगरवासी बहुत समय तक सोचता रहा, बहुत समय तक विचार करने पर भी किसी पहेली का स्मरण नहीं कर सका, उसे कोई पहेली याद नहीं आई।
अतः अधिकम लज्जमानः अब्रवीत्। अतः अधिक लज्जित होते हुए बोला, स्वकीयायाः प्रहेलिकायाः त्वमेव उत्तरं ब्रूहि। तुम ही अपनी पहेली का उत्तर बताओ। तदा स ग्रामीणः विहस्य, तब उस ग्रामीण ने हंसकर स्वप्रहेलिकायाः सम्यक उत्तरम अवदत्। अपनी पहेली का सही उत्तर बताया। पत्रम इति, पत्र अर्थात चिट्ठी, तो पत्र यह उसने उत्तर बताया। यतो ही इदम पदेन विनापि दूरम याति, क्योंकि यह पैरों के बिना भी अधिक दूर तक जाता है। अक्षरै युक्तम अपि न पंडितः भवति, अक्षरों से युक्त होते हुए भी पंडित नहीं होता है। एतस्मिन्नेव काले, इसी समय, तस्य ग्रामीणस्य, उस ग्रामवासी का ग्राम आगतः, गांव आ गया। इसी समय उस ग्रामवासी का गांव आ गया। स विहसन, वह हंसता हुआ, रेल यानात अवतीर्यम स्वग्रामं प्रति अचलत। स विहसन, वह हंसता हुआ रेलगाड़ी से उतरकर, अवतीर्यम उतरकर अपने गांव की ओर चला गया। नागरिकः लज्जितः भूत्वा पूर्ववत् तूष्णीम् अतिष्ठत्। नागरिक यानी नगरवासी लज्जित होकर पहले की तरह चुपचाप बैठ गया। सर्वे यात्रिणः वाचालं तम नागरिकं दृष्ट्वा अहसन्। सर्वे यात्रिणः सभी यात्री उस वाचाल नगरवासी को देखकर हंसने लगे। तदा स नागरिकः अन्वभवत् यत् ज्ञानं सर्वत्र संभवति। तब उस नगरवासी ने अनुभव किया कि ज्ञान सर्वत्र संभव होता है। ग्रामीणाः अपि कदाचित् नागरिकेभ्यः प्रभुतरः भवन्ति। ग्रामीण भी कभी नगरवासियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं। तो यह था पाठ का हिंदी अनुवाद। आशा करती हूँ यह आपको समझ में आ गया होगा। किसी तरह का डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं और कोई त्रुटि हो तो मुझे टिप्पणी में लिख के बता दें, मैं सुधार लूँगी। धन्यवाद।